Hello everyone, in this video we will discuss another poem of Sarojni Naidu और जिसका नाम है The Old Woman. ये जो पोएम है ये 28 लाइंस के अंदर है। इस पोएम में एक ओल्ड वुमेन को रिप्रेजेंट किया गया है, दिखाया गया है और किस तरह से उसकी पॉवर्टी है उसको दिखाया गया है। अब वो ओल्ड एज में है और उसके पास कोई उसका अपना नहीं है। यहाँ पे वो जो उसका जो रोल है वो एक बैगर का है, एक भिखारी का है, जो दूसरों के पैसों से या फिर कह सकते हैं दूसरों के ब्रेड से ज़िंदा है। इस पोएम के थ्रू Sarojni_naidu बताती हैं कि किस तरह से जो इंसान है उसका जो बिहेवियर है वो चेंज हो जाता है अपने पेरेंट्स के टूवर्ड्स, या सोसाइटी का जो बिहेवियर है वो चेंज हो जाता है। ओल्ड एज होम को और से और ज़्यादा से ज़्यादा बनाने की रिक्वेस्ट करती नज़र आती हैं इस पोइट्री के थ्रू, क्योंकि इन्होंने इस पोएम में उस ओल्ड लेडी का एक पिक्चराइजेशन किया है और यंग जनरेशन से भी एक अपील करती हैं कि वो अपने एल्डर्स का रिस्पेक्ट करें। अब बात करते हैं पोएम की, लाइन टू लाइन कवर करते हैं। A lonely old woman sits out in the street neath the broth of a banyan tree. यहाँ पे वो बोलती हैं कि एक बूढ़ी महिला जो कि बैठी रहती है गली में, स्ट्रीट का मतलब होता है गली में या गलियों में बैठी रहती है, कहाँ पे, जहाँ पे बनियन ट्री है, और कभी-कभी वो बनियन ट्री के नीचे भी बैठी रहती है। And hears the bright echo of hurrying feet, the pageant of life going blithely and fleet to the feast of eternity. यहाँ पे वो सुनती रहती है, hears the bright echo of hurrying feet, वो बैठी बैठी लोगों के पैरों की आवाज़ सुनती रहती है और वो अपनी लाइफ के एंड को देखना चाहती है, वो लाइफ के एंड का इंतज़ार करती रहती है। अब यहाँ पे जो लाइन रिप्रेजेंट की गई है हियर्स the bright eco, अब वो पैरों की आवाज़ को क्यों सुनती है, because इसको हम आगे पोएम में देखेंगे कि वो क्या है, ब्लाइंड है, जिसकी वजह से वो देख नहीं सकती लोगों को, तो सिर्फ पैरों की आहट से लोगों के पास आने का उसे पता चलता है। Her tremulous hand hold a battered white bowl, it perchance in your pity you fling her a dole, she is poor, she is blind, she is blind. जो उसके कांपते हुए हाथ हैं, ट्रेमरस हैंड का मतलब है जो उसके कांपते हुए हाथ हैं, उस हाथ में एक वाइट कलर का बाउल है, एक सफ़ेद कलर का कटोरा है। It perchance in your pity, जो कि जो उसके कांपते हुए हाथ हैं वो किसी की दया का इंतज़ार करते हैं। वो कैसी है, she is poor, गरीब है, ब्लाइंड झुकी हुई है, एंड ब्लाइंड अंधी है वो old women. But she lift a brave heart to the jest of the days, लेकिन जो उसका दिल है वो बहुत ज़्यादा बहादुर है, उसे ब्रेव हार्ट के साथ कंपेयर किया हुआ है। And her weathered brave voice croons it paeans of praise, और जो उसकी आवाज़ है वो हमेशा दूसरों को दुआएं देती रहती हैं।
यहाँ पे जो वर्ड यूज़ किया गया है प्रेस, प्रेस मतलब यहाँ पे जो लोग आसपास जो आते जाते हैं उसके आसपास उनको वो दुआएं देती रहती है। Be the grey word kind और अनकाइंड, जो उसके आसपास आने जाने वाले लोग हैं चाहे वो काइंड हो या फिर अनकाइंड हो, वो सबको दुआएं देती है वो ओल्ड वुमेन। अब काइंड और अनकाइंड से यहाँ पे जो पोइटस हैं वो शो करती हैं कि जो लोग हैं वो उसको कुछ दें या ना दें, खाने का दें या पैसे दें या ना दें, फिर भी वो सबको दुआएं ही देती है। उसके बाद कुछ इसमें लाइंस हैं, ला इलाहा इल्ला ए अल्लाह, ला इलाही इलाही ए अल्लाह, मोहम्मद और रसूल अल्लाह। यहाँ पे जो ये लाइंस हैं ये अरेबिक लैंग्वेज को इस पोइट्री के अंदर उन्होंने प्रेजेंट किया है, जिसमें प्रेजेंट किया है कि जो ओल्ड वुमेन है वो उन सबको दुआएं दे रही है कि भगवान तुम्हारा भला करे, इस तरह से। यहाँ पे उन्होंने अरेबिक लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज को एक मिक्स करके पोइट्री प्रेजेंट की है। ये उनकी कोड मिक्सिंग का एक अच्छा एग्जांपल है, आप देख सकते हैं। कोड मिक्सिंग क्या होता है, जब आप दो या दो से ज़्यादा लैंग्वेज को एक ही साथ प्रेजेंट करते हैं, तो ये जो पोएम है वो उनका कोड मिक्सिंग का एक एग्जाम्पल है। नेक्स्ट पैरा में पोइट बोलती हैं, in hope of your succour how often in vain, so patient she sits at my gates. कभी कभी पोइट ने देखा है कि वो उनके गेट पर भी बैठी रहती है, बहुत पेशेंस तरीके से, पेशेंस होता है बहुत शांति से, इस तरीके से उनके गेट पर भी बैठी रहती है। In the face of the sun and the wind and the rain, वो ये नहीं देखती कि सूरज निकला हुआ है, हवा चल रही है या रेन हो रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कहीं ना कहीं बेगर्स की सिचुएशन को दिखाने की कोशिश की है, जिस तरह से बेगर्स भिखारी ना सूरज देखते हैं कि बहुत गर्मी हो रही है कि हवा चल रही है या बारिश हो रही है, उनको तो क्या चाहिए होता है खाना, और जब वो बैठते हैं इस तरह से कहीं पे भी तो उनको कोई ना कोई लाके या तो ब्रेड दे देता है या फिर पैनी, पैनी मतलब कोई भी मनी दे देता है जिससे वो अपना फूड जो है वो परचेज़ कर सकें। Holding converse with poverty, hunger and pain and the ultimate sleep that awaits. यहाँ पे जो वो ओल्ड वुमेन है उसके पास पॉवर्टी है, गरीबी से भरी हुई है, हंगर भूख है उसको, एंड पेन, पेन मतलब दर्द। यहाँ पे भूख को दो तरीके से देख सकते हैं, एक वो भूख जिससे आप रोटी खा के अपनी भूख को शांत करते हैं, और एक दूसरी भूख की यहाँ पे पोइटस बात करती हैं जो कि प्यार की है, जो उनके अपनापन की है, जो अपनों को खो चुकी हैं या कोई भी उनके पास नहीं है। And the ultimate sleep that await, और वो अल्टीमेट स्लीप का वेट कर रही हैं। अल्टीमेट स्लीप का यहाँ पे मीनिंग है कि वो डेथ का इंतज़ार कर रही हैं, अपनी मृत्यु का इंतज़ार कर रही हैं। इन हर यूथ, अब आगे की लाइंस में बताया जाएगा कि किस तरह से जब वो यंग थी तो उनकी लाइफ थी। She had comfort, comforted lover and son in her very old age, oh dear God is there none. यहाँ पे वो बात करती हैं कि किस तरह से जब वो यंग थी तो उनकी लाइफ में एक कंफर्टेड लवर था। लवर यहाँ पे हस्बैंड की बात हो रही है एंड आ सन, उनका एक बेटा भी था, लेकिन प्रेजेंट में वो क्या है, कहाँ है, डेड हो गए या उन्होंने इन्हें घर से निकाल दिया, इसके बारे में कोई भी बात पोएम में नज़र नहीं आती। और अब जो उनकी सिचुएशन है ओल्ड एज में, हे भगवान, बहुत दर्दनीय है, उनको देखकर किसी को भी दया आ सकती है। To bless her tried I lie to rest though the word may not literary to help her or heed. यहाँ पे जो पोइटेस हैं वो बोलती हैं कि हे भगवान, इन पे दया करो, इनको ब्लेस दो, आशीर्वाद दो, क्योंकि ये जो वर्ड है वो इनकी हेल्प नहीं कर पा रहा है। More clear than the cry of her sorrow and need is the faith the dolt scarce her breast. यहाँ पे बात करती हैं कि जो उनकी क्राई है, जो उनका दुख है, उसकी बात करती हैं और उसके बाद भी उसमें जो आत्मविश्वास है उसको उन्होंने ज़िंदा रखा है अपने अंदर। इतने दुख के बाद भी उनका जो आत्मविश्वास है वो आज तक टूटा नहीं है। यहाँ पे बात हो रही है ओल्ड वुमेन की। अब दोबारा से सेम लाइंस को रिपीट किया गया है इसके अंदर। ला इलाही इलाही ए अल्लाह, ला इलाही इलाही ए अल्लाह, मोहम्मद और रसूल अल्लाह। इससे पहले के पहले भी इस तीनों लाइंस को यूज़ किया गया है और ये ब्लेसिंग लाइंस है ओल्ड वुमेन की, जो वो लोगों को देती है जो उसके आसपास आते हैं। सो ये पोएम यहीं पे ख़त्म हो जाती है। अगर हम इसको शॉर्टली बात करें तो इस पोएम में एक बैगर की सिचुएशन को दिखाया गया है। ओल्ड वुमेन का जो एक फेस होता है, जो लाइफ का एक पार्ट होता है ओल्ड एज, बुढ़ापे का टाइम, उसको रिप्रेजेंट किया गया है और वो और भी ज़्यादा अकेलापन लाता है जब उसके पास कोई उसका अपना ना हो। यहाँ पे पोइट जो है वो लोनलीनेस को शो करती हैं कि जो ओल्ड वुमेन थी, जब वो यंग थी तब तो उसका हस्बैंड भी था और उसका बेटा भी था, लेकिन प्रेजेंट टाइम पे उसके पास कोई नहीं है। यहाँ पे वो लव हंगर को शो करती हैं। लव हंगर, जो इंसान जो है वो प्यार का भूखा होता है, जब उसके पास कोई नहीं होता जो उससे प्यार कर सके, उसकी केयर कर सके, तो वो उसको बहुत ज़्यादा फील करता है। इंडिया की पॉवर्टी को शो करती हैं कि आज भी इंडिया में ऐसे लोग हैं जो भूखे सोते हैं, जो दूसरों पे डिपेंड हैं। यहाँ पर वो प्रेजेंट करती हैं यंग जनरेशन का भी कि जो यंग जनरेशन है भूल जाती है कि जब पेरेंट्स ने उनकी केयर की थी जब वो बच्चे थे, लेकिन अब उनको केयर की ज़रूरत है तो वो उसे इग्नोर है। सो ये एक हार्ट टचिंग पोएम है जो कि मैंने इस पोएम को लाइन टू लाइन कवर किया है, वर्ड टू वर्ड कवर किया है। If you like the poetry please like, share and subscribe us. Be with us. Goodbye and take care friends.